Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों आज मैं बताने वाली हूँ SuperCompensation क्या है। दोस्तों इससे पहले मैं इस Components of sports training के सभी पांच पार्ट्स जो strength, endurance, flexibility, speed and coordination के बारे में फुल डिटेल में बता चुकी हूँ। उस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई अन्य वीडियो देखने की जरूरत नहीं पूरी पड़ेगी। एकदम आसान भाषा में सिंपल तरीके से समझाया गया है दोस्तों। Sports training के बारे में आप फुल डिटेल में जान जाएंगे। बस आप उस वीडियो को चैनल की प्लेलिस्ट में, Sports training की प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं एंड अपने L T GATE, UP, TGT, KVS, NVS सभी की तैयारी मेरे चैनल पे सिलेबस के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। दोस्तों SuperCompensation के बारे में चलिए जानते हैं। दोस्तों SuperCompensation क्या है, इसको जानने के लिए आप शुरू से लास्ट तक वीडियो देखिएगा, आपको पूरे डाउट क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों SuperCompensation जो है, जैसा कि हम कोई कार्य करते हैं या खेल खेलते हैं या कोई अभ्यास करते हैं, तो खेल क्रियाओं के दौरान एक ऐसी अवस्था आती है जब खिलाड़ी के अंदर जो ऑक्सीजन की सप्लाई होता है और जो ऊर्जा प्राप्त होती है, आवश्यक ऊर्जा की जो आवश्यकता होती है, वो पूर्ति नहीं हो पाती है। तो उस अवस्था में यानी हमारे अंदर बहुत ही थकान हो जाती है, तो उस अवस्था में हम उस दौरान हम खेल क्रियाओं को बंद कर देते हैं। तो बंद कर देते हैं खेल क्रियाओं को, तो उसके दौरान, उस बंद अवस्था के दौरान आवश्यक O2 यानी ऑक्सीजन व ऊर्जा की प्राप्ति हम पुनः कर लेते हैं, यानी पुनः उस अवस्था में आने लगते हैं तथा कुछ समय पश्चात पुनः खिलाड़ी के अंदर पहले जैसा या पहले से भी ज्यादा ऊर्जा का संचार हो जाता है, यानी प्री एक्टिविटी ओवरशूट कर जाता है। पहले के एक्टिविटी के से भी ज्यादा ये ओवरशूट ऊर्जा प्राप्त कर लेता है या पहले जैसा ऊर्जा प्राप्त कर लेता है। पुनः कार्य करने के लिए वो ऊर्जान्वित हो जाता है तथा वह खेल गतिविधियों को सुचारू रूप से पुनः संपादित करने के लिए योग्य हो जाता है। उसी अवस्था को ही हम क्या कहते हैं, SuperCompensation पीरियड कहा जाता है, SuperCompensation अवधि कहा जाता है। दोस्तों SuperCompensation की अवधि सिर्फ ऑप्टिमम लोड होने पर ही आएगी। ऑप्टिमम लोड क्या होता है कि ऑप्टिमम लोड जो है, जब प्रशिक्षण भार के द्वारा खिलाड़ी की क्षमता के हिसाब से जो प्रशिक्षण भार होता है वो खिलाड़ी की क्षमता के हिसाब से न तो इतना कम होता है और न ही इतना ज्यादा होता है, इसी को ऑप्टिमम लोड कहा जाता है। कई बार पूछा भी जाता है कि प्रशिक्षण भार खिलाड़ी की क्षमता के हिसाब से न तो ज्यादा होता है न तो उतना ही कम होता है, तो वो क्या कहलाता है, तो ऑप्टिमम लोड कहलाता है। ऑप्टिमम लोड बहुत ही हमारे अनुकूलन, हमारे परफॉर्मेंस में इन्हेंस करता है, वृद्धि करता है। यह, यह, यह जो है प्रशिक्षण भार प्रायः शारीरिक अनुकूलन में हमारे वृद्धि करता है। तो यही होता है आपका SuperCompensation. आसान भाषा में हम समझते हैं, जैसे कि दोस्तों चित्र में दिख रहा है दोस्तों, जैसे कि एक खिलाड़ी जब प्रशिक्षण या प्रतियोगिता में भाग ले रहा है, जैसे कि आप प्रशिक्षण या प्रतियोगिता में भाग ले रहे हैं या भाग लेने की तैयारी कर रहे हैं, तो वह कई प्रकार के शारीरिक अभ्यास करता है या अभ्यास में सम्मिलित होता है। और इन अभ्यास क्रियाओं में गति या क्रिया सिर्फ किसके द्वारा होती है? मांसपेशियों के संकुचन पर निर्भर करती है। ये सब क्रिया किस पर निर्भर करती है? मांसपेशी के संकुचन प्रसार पर निर्भर करती है, फ्लेक्शन एक्सटेंशन पर। तो दोस्तों ये मांसपेशी संकुचन प्रसार करेगी, उसमें कुछ ऊर्जा की आवश्यकता तो पड़ेगी। अपने से तो वो संकुचन प्रसार करेगी ही नहीं कि संकुचन प्रसार आप करते जाइए करते जाइए और वो हमेशा होता रहेगा, नहीं, उसमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो ऊर्जा आवश्यकता कहाँ से होती है? हमारे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, मिनरल्स, इस सबसे आपको ऊर्जा प्रदान होती है। तो ये कुछ समय पश्चात जैसे जैसे आप क्रिया करते जाते हैं, कुछ समय पश्चात क्या होती है, कम होने लगती है। इसके साथ ही हमारे शरीर में जो मेटाबॉलिक एंजाइम्स होते हैं, हार्मोन्स होते हैं, मसल्स प्रोटीन होती है, बोन्स, लिगामेंट्स, टिश्यूज, अन्य सभी शारीरिक अंगों की रिक्ति होने लगती है और निर्धारित थकान के स्तर पर वह पहुंच जाता है। निर्धारित थकान के स्तर पर पहुंचने के बाद हमारे शरीर में लैक्टिक एसिड बनने लगता है, जिससे हमारे शरीर में थकान हो जाता है और क्रिया करने की मन नहीं करता है। और इस अनुकूलन के पुनः अनुकूलन के लिए हम क्या करते हैं कि क्रिया को वहीं पर रोक देते हैं और फिर रिकवरी के दौरान पुनः हम उन सभी रिकवरी के दौरान वो सभी हार्मोन्स एंड ऊर्जा फिर से हमारे में समन्वित होने लगते हैं, एकत्रित होने लगते हैं। इसके दौरान मेटाबॉलिज्म, एंजाइम, हार्मोन्स अन्य सभी दोबारा से हमारे शरीर में एकत्रित होने लगते हैं और ये रिकवरी की प्रक्रिया उस स्तर पर न रुककर पूर्व की एकत्रीकरण क्षमता से अधिक हो जाए, जो पूर्व की एकत्रीकरण क्षमता थी उससे भी अधिक हो जाए, अर्थात प्री एक्टिविटी ओवरशूट कर जाए, ओवरशूट लेवल को पार कर जाए, यही हमारा SuperCompensation होता है। SuperCompensation की स्थिति दोस्तों कुछ घंटे तक रहती है, फिर से अंडर कंपनसेशन होता है, कुछ समय बाद फिर से ओवर कंपनसेशन होता है, होता है। तो दोस्तों यही है आपका SuperCompensation कि जब हम कार्य करते हैं, थक जाते हैं, रिकवरी करते हैं, पुनः ऊर्जा लेते हैं, फिर उससे कार्य करने लायक हो जाते हैं पहले जैसा, पहले से भी अधिक, तो वही हमारा SuperCompensation होता है। दोस्तों आप कभी-कभी कंफ्यूज होते हैं SuperCompensation और सेकेंड विंड में। जैसे कि सेकेंड विंड का आप नाम सुने होंगे, जैसा कि इस पार्ट में SuperCompensation के बारे में बता रही हूँ, फिर भी मैं सेकेंड विंड के बारे में बता रही हूँ क्योंकि इसमें आप कंफ्यूज रहते हैं। सेकेंड विंड वो होता है जैसे कि हम कोई कार्य कर रहे हैं जिसमें ये कार्य करते करते अभ्यास के दौरान कुछ समय, कुछ समय के लिए ऐसी बेचैनी सी महसूस होती है जैसे लगता है कि अब मुझसे नहीं होगा, यानी सिर में दर्द, चक्कर आना, उल्टी आना, थकान, कुछ क्षणिक समय के पश्चात स्थिति समान हो जाती है। तो वही जो क्षणिक समय के लिए हमारे शरीर में या हमको बेचैनी सा महसूस होता है वही हमारा सेकेंड विंड होता है। इसके बारे में मैं डिटेल में दूसरे वीडियो में बात करूंगी। तो दोस्तों ये था हमारा SuperCompensation क्या है। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों एंड ग्रुप में शेयर कीजिए जिससे आपके माध्यम से उन तक भी वीडियो पहुंच सके।
दोस्तों अभी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, जितने भी सिलेबस के अकॉर्डिंग आपकी KVS, NVS, LT, UP, TGT के सिलेबस के यानी जितने भी टॉपिक हैं उन सब के बारे में मैं वीडियो जरूर लाती रहूँगी एंड एमसीक्यू क्वेश्चन भी कराऊंगी। तो दोस्तों यदि आप चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।